सल जी और मल जी एक गाऊं ठाए उस गाऊं में दो भाई रहते थे एक का नाम था सल जी और दूसरे का नाम था मल जी दोनों भाईयों में अचूट प्रेम था किन्तों उन दोनों को रतोंधी Какा रोग था रात हुते ही उन्हें जरा भी दिखाई नहीं देता था इस बात को छुपाने के लिए उन्होंने एक तरकीम भी खोज ली थी वे रात के पहले ही सारे काम धंदे खत्म कर लेते थे फिर आराम से बैच कर गप्पे मारते थे एक दिन वे दोनों भाई अपनी ससराल रवाना हुए दोनों भाईयों का एक ही जगा विवा हुआ था दोनों ने सोचा कि दिन बीतने के पहले ही ससराल पहुँच जाएंगे इस कारण उन्होंने बैल गाड़ी को तेज चलाया ससराल की सरहद पर पहुँचकर उन्हें ध्यान आया कि ससराल दिन में नहीं जाना चाहिए इसलिए उन्होंने अपनी गारी की बैल खोल दिये दोनों भाई एक पेड के नीचे बैठ गए और चिलम पीने लगे दिन बीद गया गपों में उन्हें यह भी ध्यान नहीं रहा कि रात को वे अपने बैल कैसे ढूंडेंगे तब सल जी ने चिंतिद होकर कहा भाई अपने बैलों को तो ढूंडो इस अंधेरे में हम उन्हें कैसे देख पाएंगे मल जी ने सल जी से कहा हमें दिखाई तो देगा नहीं क्यों न हम इस पगरी को फैला कर चले इसके बीच जो भी अचकेगा उसे हाथ लगा कर देखते जाएंगे आखिर में बैल मिल हे जाएंगे बस दोनों भाईयों ने पगरी का एक एक सिरा पकर लिया पगरी सौगज लंबी थी अब वे जंगल की और बढ़ते गएं कभी पगरी पेड में अटक जाती और कभी किसे जाड़ी में इस तरह काफी रात बीच गई बैल नहीं मिले दोनों भाई बड़े दुखी हुए करें तो क्या करें अचानक उन्हें एक बटोही ने देख लिया वह लपक कर पास आया तारों के उजास में उसने देखा तो वह दोनों को पहचान गया खुशी भरे स्वर में बोला बहनो इसा आप यहां कब पधारे और इस पगरी से यह क्या क करता है यह कह रहा है कि यह खेत असी हात का है और में कह रहा हूँ कि सो हात का बस इसलिए हमने सोचा कि क्यों न इसको माप करके सही इस्धिती का पता लगा लें मेरी पगडी सो हाथ की है, सो नापने लग गए, आप ही बताओ कि यह खेट कितने हाथ का है, उसके साले ने मुस्कुरा कर कहा, लगभग सो हाथ का है, सलजी ने जट से कहा, मेरा अंदाजा ठीक निकलाना, कोई बात नहीं, अब आप हम लोगों के भूरे बैल ढूंट कर सस्राल में उनकी बड़ी आवभगत हुई, उन्हें अच्छी तरह बिठा कर, जब उनका साला परोसी हुई थाली लेने गया, तब सलजी ने मलजी से कहा, मलजी साफधानी रखना हूं, कहीं पोल न खुल जाए, साला दो थालियां रख गया, वह छाच लेने के लिए गया ह पीछे से पाल तो कुट्टा आया, वह थाली में से रोटियां उठा कर चमपत हो गया, सलजी ने कहा, अरे मलजी, कुट्टा थाली में से रोटियां ले गया है, अब की बार जरा उसका ध्यान रखना, मलजी ने अपनी लकणी पास सरकाली, इसी बीच उनकी साली ने सोचा क कि मेरे बेहनों ही अंधिरे में बैठे हैं, क्यों न दिया जला दू, वह दिया जला लाई, मलजी ने जैसे ही आहट सुनी, वैसे ही कुट्टा समझकर साली की कमर में लकणी का वार कर दिया, साली चीक पड़ी, अरे मैं मर गई रे, मेरी कमर तूट गई रे, उसका रोना साली ने आश्चरे से पूछा, क्या बात है, सली ने तुरंत बात को संभाला, यह मलजी एकदम मूर्ख है, इसको कई बार समझा चुका हूँ, कि सिस्राल में जब भोजन करते हैं, तो साली के शरीर से सिर्फ लकणी का स्पर्श कराते हैं, पर यह बावला करारे चोट मार देता है, यह तो हम दस्तूर करते हैं, भोजन कर चुकने के बाद वे दोनों घर से बाहर निगले, दर्वाजा छोटा था, मलजी आगे आगे चल रहे थे, जियो ही दर्वाजे के पास गए, तियो ही चोखट से सिर्फ जा टकराया, मलजी सिर्फ पकड़ कर रोए, मर गया अदे, साला भाग कर आया, पुछा, क्या बात है, संजी ने हस कर कहा, बात कुछ नहीं है, कुछ जवानी की उम्र ही आदमी को अकड़ूसा बना देती है, दर्वाजा छोटा और अकड़ मोटी, सो माथा जा टकराया, चोट तो नहीं आई, ऐसी वैसी चोट, तो हमारा यह म मल जी कुछ नहीं सबचता, आप बाहर वाले कमरे में पधारो, आपको वहीं पर सोना है, वे दोनों भगवान फरों से बाहर की ओर निकले, रात काली और उन्हें रतोंधी का रोग, दाय की जगा बाय चल पड़े, मल जी एक गड़े में जा गिरे, मल जी गिरते ही चिल्ला साला फिर भाग कर आया, देखा तो मल जी गड़े में तड़प रहे हैं, उसने पूछा, आप गड़े में कैसे गिरे, क्या बताओ, सल्जी हट करने लगे कि गड़ा दस हाथ का है, मैंने कहा पंदरा का, आप ही बताओ कि कितने हाथ का है, बीस हाथ का, अब आप ही इन्हे निकालिये और कमरे में पहुचाईये, सल्जी ने इस बार अपने साले का कंधा पकड़ लिया, और मल जी ने सल्जी का, दोनों अच्छी तरह कमरे में पहुच गए, दोनों ने सोने से पहले इश्वर को धन्यवाद दिया,